क्या एक Mobile फ़ोन से एक youtube channel पे 4000 आवर्स का watch time complete किया जा सकता है, वो भी वन मंथ में? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है यस। हाँ दोस्तों, अगर आपके चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुका है, आपके चैनल पे 4000 घंटे का watch time complete नहीं हुआ है, वो अभी pending है, तो ये video आपके लिए है। आप ये video देखने के बाद अपने चैनल पे भी एक महीने का अंदर अंदर 4000 घंटे का watch time complete कर पाएंगे अगर आप चाहें तो। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपके चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट नहीं है तो आप वो भी कर सकते हैं। उस video का लिंक डिस्क्रिप्शन में है जो हमने बना चुके हैं और उसमें हमने बताया है step by step. अगर आप वो follow करते हैं तो आप अपने चैनल पे भी 1000 subscriber complete कर पाएंगे। आप चाहे तो बाय भी कर सकते हैं, आप चाहे तो फ्री में भी इंक्रीज कर सकते हैं सब्सक्राइबर अपने youtube channel पे। यहाँ पे watch time complete करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करना है अपने Mobile फ़ोन में। इसके बाद यहाँ पे सर्च आइकन पे क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे Multi-View Browser लिख करके सर्च करना है। जैसे ही आप Multi-View Browser लिख करके सर्च करते हैं, आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे एक ऐप मिल जाएगा। इसको अपने फ़ोन में download कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। अभी आप video को क्लोज मत करना और video को स्किप मत करना। हो सकता है आप कोई ऐसा टॉपिक मिस कर दे जिससे आगे चल के watch time drop होने का चांस रहे, तो आप video को ड्रॉप नहीं करें, मतलब स्किप ना करें, ताकि आपको पूरी बात समझ में आए और आपका watch time drop ना हो आगे चल के। आप चाहे तो यहाँ पे फर्स्ट वाला भी यूज कर सकते हैं, इसके बारे में हमने video बना चुके हैं, आप जाकर वो video देख सकते हैं और इसको भी यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसे यूज करते हैं तो आप एक महीने में अपना watch time complete नहीं कर पाएंगे अपने Mobile से, इसलिए आप इसे स्किप करें। स्किप करके और सेकेंड वाले को आपको download करना है, इसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप डायरेक्ट भी इसे download कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। सिंपली इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको टैब मिल जाता है, first tab, second, third, fourth, sixth, eight, ten, twenty और ये हो गया थर्टी और यहाँ पे आपको मिल जाता है हंड्रेड। दोस्तों अगर आपका फ़ोन थोड़ा सा मजबूत प्रोसेस का है तो आप अगर हंड्रेड टैब का ओपन करते हैं, मतलब अपना video अगर एक घंटा चलाते हैं हंड्रेड टैब में ओपन करके, तो आपका एक सौ घंटा कंप्लीट हो जाएगा आपके youtube channel पे watch time. मतलब अगर आपका video थोड़ा सा लॉन्ग है और आप हंड्रेड टैब ओपन कर दिए, आपका Mobile भी कम्प्लीटली मतलब मजबूत है, मजबूत प्रोसेस का है, तो आप हंड्रेड टैब ओपन करते हैं, एक घंटा video चलाते हैं तो आपका हंड्रेड घंटा, हंड्रेड आवर्स का watch time complete हो जाएगा। इसमें कोई संकोच करने वाली बात नहीं है। और अगर आपका Mobile मजबूत नहीं है, मान लेते हैं मजबूत नहीं है, आप यहाँ पे थर्टी भी यूज करते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी भी आप यूज करते हैं, मतलब एक बार में ट्वेंटी भी अगर आप यूज करते हैं तो अगर आप पाँच घंटा चला देते हैं तो आपको सौ घंटा कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप पाँच घंटा चला देते हैं तो यहाँ पे आपको ज़रूरत है क्या, केवल इंटरनेट का, मतलब आपके पास इंटरनेट होना चाहिए। अगर आपके पास वाईफाई है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, फ्री वाईफाई होगा तो, और अगर वाईफाई नहीं है तो आपके पास इंटरनेट होना चाहिए। आपको ये तो जुगाड़ करना पड़ेगा, क्योंकि आप जानते हैं अगर जितना भी आप वीडियो चलाते हैं, जितना भी प्ले करते हैं यूट्यूब से वीडियो, उसमें आपको इंटरनेट खपत है और ये आपको लाना ही पड़ेगा, इसके लिए तो कोई जुगाड़ नहीं है। यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ कि आपको इसमें वीडियो कैसे प्ले करना है और इस पे काम कैसे करना है। सिंपली यहाँ पे मैं टेन टैब को ओपन करता हूँ। टेन टैब को ओपन किया और यहाँ पे आप देख पाएंगे एक एड आ चुका है। इस एड को चलने देंगे क्योंकि इसी के द्वारा ऐप वालों को, मतलब जिसने ऐप को क्रिएट किया है उसको भी कमीनी होना ज़रूरी है, उसको भी पैसा चाहिए भाई, तभी तो इसने ऐप बनाया है और अपलोड किया है। भाई साहब पैसे का ही दुनिया है और इसी के लिए तो सब लोग काम कर रहे हैं। आप भी यूट्यूब क्रिएट किए हैं पैसे के लिए, इसलिए इसको चलने देंगे और थोड़ा सा पैसा उसे भी कमाने देंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे कट का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे और इस ऐप को काट करके हटा देंगे। सिंपली यहाँ से हट चुका है। अब इसको मैं दोबारा से ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं इसको तो बैक कर देता हूँ, यहाँ से बैक किया और दोबारा से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ इस ऐप को। आप यहाँ पे देख पाएंगे कुछ इस तरह का दिख रहा है। फिर से मैं दोबारा से टेन टैब पे क्लिक किया, टेन टैब पे क्लिक करेंगे, दोबारा से एड आ चुका है। थोड़ा सा इसको भी मैं वेट कर लूँगा इसको ख़त्म होने का, क्योंकि ये ये फ्री है और फ्री ऐप में आप जानते हैं कि एड तो आना निश्चित है, क्योंकि एड के द्वारा ही पैसा कमाया जाता है ऐप पे। ऐप हो या फिर वेबसाइट हो या फिर यूट्यूब हो, कुछ भी हो, एड के द्वारा ही पैसा कमाया जा सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एड ख़त्म हो चुका है और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, एड ख़त्म हो जाएगा, कट जाएगा। अब आपको यहाँ पे ऊपर मिल जाएगा इंटर लिंक हेयर, यहाँ पे अपने वीडियो का लिंक क्लिक करके कॉपी करके और यहाँ पे पेस्ट करना है। चलते हैं अपने youtube channel पे और अपना वीडियो का लिंक कॉपी करेंगे। सिंपली यहाँ पे अपना youtube channel ओपन करते हैं। आप अपने फ़ोन में अपने youtube channel को ओपन करना है और उस वीडियो का लिंक कॉपी करना है जिस पे आप व्यूज लेना चाहते हैं, जिस पे आप watch time complete करवाना चाहते हैं, वही कॉपी करें जो लॉन्ग वीडियो हो, शॉर्ट वीडियो नहीं हो। शॉर्ट वीडियो होगा तो बस वही है, बार बार आपको क्लिक करना पड़ेगा, इसलिए आप लॉन्ग वीडियो वहाँ से क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। सिंपली मैं फर्स्ट वाले को कॉपी करता हूँ और फर्स्ट वाले को लिंक कॉपी किया और यहाँ पे चलेंगे फिर ऐप में और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे।
अब आपको पेस्ट करने के बाद सिंपली आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे गो पे। गो पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे बारी बारी से एक एक करके हमने 10 टैब को सिलेक्ट किया था और यहाँ पे आप देख पाएंगे 10 टैब ओपन हो जाएगा। मतलब एक वीडियो का लिंक हमने यहाँ पे पेस्ट किया और यहाँ पे 10 टैब में एक साथ एक Mobile पे ओपन होगा। और अगर एक घंटा चला देते हैं तो यहाँ पे 10 घंटा मेरे youtube channel पे कंप्लीट हो जाएगा watch time. आप यहाँ पे देख पाएंगे 10 टैब में ओपन हो चुका है। यहाँ पे डिपेंड करता है आपके Mobile प्रोसेस पे और आपका इंटरनेट स्पीड पे, उसी के हिसाब से यहाँ पे ओपन होगा और चलेगा। मान लेते हैं आपका Mobile मजबूत नहीं है, लो है, मतलब आपका इंटरनेट भी ज़्यादा फास्ट नहीं चल रहा है, तो आप में 20 भी नहीं चलेगा, आप में कम चलेगा। तो इसके हिसाब से आप देख लेंगे और अपने हिसाब से अपना, अपने youtube channel पे watch time लेना है और अपने वीडियो को प्ले करना है। सिंपली अब आपको यहाँ पे किस बात को ध्यान देना है यहाँ पे अब मैं बता देता हूँ, क्योंकि आप जब वीडियो अपलोड करते हैं मतलब प्ले करते हैं, आगे चल के आपका वीडियो का watch time कम नहीं होना चाहिए, ड्रॉप नहीं होना चाहिए। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से मैं होम पे क्लिक करता हूँ और आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली ऐप जहाँ पे आपका है उस पे आपको क्लिक करना है। हमने क-, अ, download किया था Multi-View Browser, इसको आपको एक इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे स्टोरेज यूजेस पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको क्लियर डाटा पे क्लिक करके और यहाँ से क्लियर कर देना है। मतलब इस ऐप में जितना भी डाटा था वो सारे को डिलीट कर देना है, फ्री कर देना है। ये आपको एवरी डे करना है। एवरी डे अगर आप, आप रोज़ आप चाहते हैं कि, अ, 400-500 घंटा अगर आप चला देते हैं, आपका Mobile मजबूत है और कंटिन्यू 100 टाइम में चला देते हैं, तो आपको 100 घंटा चला करके मतलब एक घंटे बाद अपने ऐप को क्लियर करना है, डाटा क्लीन करना है, ताकि आपका watch time ड्रॉप ना हो आगे चल के। और अगर आपको यहाँ ये सिस्टम नहीं मिलता है, जैसे यहाँ पे मैंने ऐप पे क्लिक किया और यहाँ पे ऐप इंफॉर्मेशन नहीं मिलता है, तो आपको मिल जाएगा सेटिंग में। हो सकता है आपका कोई Mobile दूसरा हो उसमें नहीं दिखा रहा हो, सिंपली आप सेटिंग में आएंगे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऐप मैनेजमेंट, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अपना ऐप फाइंड करेंगे, कहाँ पे वो ऐप दिखाई दे रहा है उसको आपको क्लियर कर देना है। जैसे मैं यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ कि कहाँ पे है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस पे क्लिक करेंगे और सेम प्रोसेस आपको करना है। स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करेंगे और सिंपली यहाँ से क्लियर डाटा पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से क्लियर पे क्लिक कर देंगे, डाटा क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल डिलीट हो जाएगा। अब आपको एक बात का और ध्यान देना है, अगर आपके मोबाइल में आपके youtube channel पर शॉर्ट वीडियो है, मान लेते हैं दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट का है, उस पर आप कभी भी मतलब इतना जल्दी तो कंप्लीट नहीं कर पाएंगे अपना watch time. इसलिए अपने चैनल पे लॉन्ग वीडियो बनाकर और अपलोड करें। चाहे तो बाद में मोनेटाइज होने के बाद उसे प्राइवेट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले प्राइवेट नहीं करना है, उसे पब्लिश ही रखकर और अपना watch time complete करना है। उसके बाद आप प्राइवेट कर सकते हैं मोनेटाइज होने के बाद। और अगर आपके चैनल पे सॉन्ग वीडियो या फिर कोई ऐसा वीडियो अपलोड करते हैं जिसमें कॉपीराइट दिखाई देता है, उस वीडियो का भी आपको डिलीट नहीं करना है, कभी भी डिलीट नहीं करना है। कॉपीराइट होगा कुछ भी हो, कॉपीराइट होगा तब तो निश्चित है कि वो आपका जो youtube channel है वो मोनेटाइज नहीं हो पाएगा। लेकिन आपको डिलीट नहीं करना है, क्योंकि जब आप वीडियो डिलीट करते हैं तो watch time भी डिलीट हो जाता है। उस टाइम पे आपको क्या करना है, वहाँ पे आप चाहे तो उसको ट्रिमर कर सकते हैं, मतलब कट कर सक-, कर सकते हैं, जितना कॉपीराइट है उतना कट करके हटा देंगे। या तो अगर म्यूजिक कॉपीराइट है तो म्यूजिक को आप चेंज कर सकते हैं। वो कैसे करना है मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आपको म्यूजिक कैसे चेंज करना है youtube channel पे विदाउट डाउन वॉचिंग टाइम। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, आपको इतना ध्यान देना है और एवरी डे मतलब हंड्रेड आवर्स चला करके और इस ऐप का डाटा क्लियर करना है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमने पहले नहीं बताया है, और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल हो और वीडियो देखने में मज़ा आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना कभी ना भूलें, ताकि ऐसे ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे और हमें भी थोड़ा सा हेल्प मिल पाए वीडियो बनाने में, हमें भी इंजॉय आए।